नमस्कार, मैं डॉक्टर गिरीश कुमार तिवारी आप सभी श्रोताओं का स्वागत करता हूँ। आज के चर्चा सत्र में हम पाठ्यक्रम कोड 503 के शीर्षक भाषा एवं भाषा प्रयोगशाला पर चर्चा करेंगे। भाषा शब्द वर्तमान परिदृश्य में किसी परिचय का मोहताज नहीं। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने अर्थ में भाषा को समझते हैं। इन अर्थों में काफ़ी विविधता भी है और काफ़ी समानता भी। सामान्यतः एक व्यक्ति भाषा को भावों एवं विचारों की अभिव्यक्ति के साधन के रूप में माने। उनका मानना है कि भाषा संप्रेषण का माध्यम है, जिसके द्वारा एक व्यक्ति अपने भावनाओं को, अपने विचारों को दूसरे व्यक्ति पर प्रकट करता है। इसी संदर्भ में कुछ विद्वानों ने भी भाषा की परिभाषा दी है, जिसमें कि बी ब्लॉक एवं जीएल ट्रेगर ने भाषा को परिभाषित करते हुए कहा कि भाषा यादृच्छिक वाचिक ध्वनि संकेतों की वह पद्धति है जिसके द्वारा मानव विचारों का आदान प्रदान करता है। एक दूसरे विद्वान स्तृत्वा ने बताया कि भाषा यादृच्छिक भाषा प्रतीकों का तंत्र है जिसके द्वारा एक सामाजिक समूह के सदस्य सहयोग एवं संपर्क करते हैं। भाषा को परिभाषित करते हुए वेंद्रिय ने बताया कि भाषा एक तरह का चिन्ह है। चिन्ह से आशय उन प्रतीकों से है जिनके द्वारा मानव अपना विचार दूसरों पर प्रकट करता है। ये प्रतीक कई प्रकार के होते हैं, जैसे नेत्रग्राह्य, श्रोत्रग्राह्य और स्पर्शग्राह्य। वस्तुतः भाषा की दृष्टि से श्रोत्रग्राह्य प्रतीक ही सर्वश्रेष्ठ है, ऐसा वेंद्रिय ने अपनी परिभाषा में बताया। अब यदि इन परिभाषाओं पर दृष्टिपात किया जाए या इनको समग्र रूप से समझने की कोशिश की जाए तो कुछ सामान्य तत्व हमें इन परिभाषाओं में मिलते हैं। सबने भाषा को प्रतीकों की एक व्यवस्था मानी है। सबने कहा कि ये चिन्ह है या प्रतीक है और ये व्यवस्था है यादृच्छिक है, यानी इसका कोई नियम नहीं है। दूसरी बात कही गई कि भाषा संप्रेषण का माध्यम है, अर्थात इसके द्वारा व्यक्ति अपने विचारों को, अपने भावनाओं को, अपने अंतःकरण में जो विचार उसके चल रहे हैं उसको अन्य व्यक्तियों तक प्रकट करता है और इसके लिए वो भाषा का प्रयोग करता है। अगला सामान्य तत्व जो है वो ये माना गया कि संप्रेषण समाज के विभिन्न सदस्यों के मध्य होता है और ये संप्रेषण व्यक्तिगत या सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किया जाता है। चूँकि व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी माना गया है और वह अपना सारा कार्य व्यवहार इसी समाज में संपादित करता है। तो उससे समाज के विभिन्न सदस्यों के साथ संप्रेषण करना होता है, क्योंकि बिना संप्रेषण के, बिना अपनी बात कहे वो किसी भी आवश्यकता की पूर्ति, चाहे वो उसकी व्यक्तिगत आवश्यकता हो या फिर सामाजिक आवश्यकता हो, पूर्ति नहीं कर सकता है। उससे समाज के अन्य सदस्यों के साथ बातचीत करनी ही पड़ती है, संप्रेषण करना ही पड़ता है और इस संप्रेषण के लिए भाषा का प्रयोग होता है। इस प्रकार से यदि सरल शब्दों में भाषा को परिभाषित किया जाए तो कहा जा सकता है कि भाषा सामाजिक व्यवस्था का एक अंग है। सामाजिक व्यवस्था का अंग होने के कारण इसका अध्ययन अध्यापन आदिकाल से ही चला आ रहा है और सिर्फ अध्ययन अध्यापन ही नहीं हो रहा है, बल्कि निरंतर नवाचार भी हो रहा है। अर्थात इसके अध्ययन अध्यापन की विधियों में आए दिन नए खोज हो रहे हैं, नए आविष्कार हो रहे हैं और उन आविष्कारों को, उन विधियों को हम अपने शिक्षण कार्य में, अपने अधिगम कार्य में हम शामिल भी कर रहे हैं। इसी नवाचार के परिणाम स्वरूप भाषा प्रयोगशाला के संप्रत्यय को जन्म मिलता है। अब प्रश्न उठता है कि ये भाषा प्रयोगशाला है क्या? प्रयोगशाला शब्द का जैसे ही जिक्र आता है तो एक आम आदमी के मन में सीधा सब विज्ञान की प्रयोगशालाओं का या कंप्यूटर विज्ञान की प्रयोगशालाओं का चित्र दिमाग में उभर जाता है। भाषा प्रयोगशाला के चित्र को एक आम आदमी, एक सामान्य व्यक्ति नहीं समझ पाता है कि ये आखिर क्या चीज़ है, कैसे ये काम करता है। तो एक शिक्षक के लिए या एक विद्यार्थी के लिए ये जानना अति आवश्यक है कि आखिर भाषा प्रयोगशाला है क्या, इसके क्या विविध उपकरण होते हैं, कैसे ये काम करता है आदि तथ्यों से अवगत होना उसे जरूरी होता है। सरल शब्दों में अगर बात किया जाए तो भाषा प्रयोगशाला एक शिक्षण अधिगम सामग्री है, अर्थात अध्ययन अध्यापन के कार्य में सहायता करने वाली सामग्री है। इसके सरलतम रूप भी है और विस्तृत व्यापक रूप या जटिल रूप जो होता है वो भी हमें देखने को मिलते हैं। सरल रूप में एक ऐसा कक्ष हो सकता है, एक ऐसा कमरा हो सकता है जिसमें एक टेप रिकॉर्डर के माध्यम से विद्यार्थी अपने भाषा संबंधी अभ्यास कार्य करते हैं। एम ए हियास नाम के एक विद्वान ने इसको परिभाषित करने की चेष्टा की और परिभाषित करते हुए कहा कि भाषा प्रयोगशाला एक कक्षा कक्ष है जिसमें विदेशी भाषा के अधिगम को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के उपकरण जुटाए गए हैं। सामान्यतया यह कार्य साधारण व्यवस्था में इतना प्रभावशाली नहीं बन सकता है। तो इस प्रकार भाषा प्रयोगशाला से आशय एक ऐसे कक्षा कक्ष से है जिसमें तकनीकी संसाधनों यथा कंप्यूटर, टेप रिकॉर्डर, सॉफ्टवेयर आदि का प्रयोग करके भाषा अर्जन को प्रभावपूर्ण बनाया जाता है।
हियास साहब ने अपनी परिभाषा में कहा है कि विदेशी भाषा के अर्जन को अधिक प्रभावपूर्ण बनाने के लिए भाषा प्रयोगशाला का प्रयोग किया जाता है। लेकिन वर्तमान परिदृश्य में सिर्फ़ विदेशी भाषा ही नहीं, बल्कि अपने देश में जो विविध भाषाएँ प्रचलित है, जो भारत में अनेक भाषाएँ प्रचलित हैं, उनके अध्ययन अध्यापन के लिए भी, उनके अर्जन को प्रभावपूर्ण बनाने के लिए भी हम भाषा प्रयोगशाला का प्रयोग कर सकते हैं। अर्थात ये भाषा विदेशी भी हो सकती है और अपने देश की भी हो सकती है। भाषा प्रयोगशाला की शुरुआत की जहाँ तक बात है तो 1946 ईस्वी में लुसियाना स्टेट यूनिवर्सिटी से इसकी शुरुआत मानी जाती है। अब प्रश्न ये उठता है कि भाषा सीखने के लिए या भाषा के अध्ययन अध्यापन के लिए भाषा प्रयोगशाला की आवश्यकता क्यों पड़ी? भाई, भाषा तो हम सीखते आ रहे हैं और भाषा को सीखने के लिए कहा गया है कि व्यक्ति स्वाभाविक रूप से अनुकरण की प्रक्रिया के माध्यम से सीखता है। तो जब व्यक्ति अनुकरण की प्रक्रिया के माध्यम से सीख सकता है, और हम देखते भी हैं कि बच्चा भाषा को अनुकरण की प्रक्रिया के माध्यम से ही सीखता है, भाषा प्रयोगशाला की आवश्यकता क्यों पड़ी? इस संदर्भ में यह बात कही जा सकती है कि विद्यार्थियों को पारंपरिक कक्षा कक्ष वातावरण में अभ्यास के लिए प्राप्त होने वाले अवसरों की तुलना में अधिक अवसर प्रदान करने के लिए भाषा अधिगम अभ्यास में सक्रिय रूप से शामिल करने के लिए इस प्रकार के प्रयोगशाला की आवश्यकता है। अब यहाँ पर पहली बात जो आ रही है, पारंपरिक कक्षा कक्ष वातावरण। पारंपरिक कक्षा कक्ष वातावरण से हमारा आशय जो औपचारिक कक्षा कक्ष होता है विद्यालयों में, जिसमें एक शिक्षक पुस्तक के माध्यम से या अपने अनुभवों के माध्यम से विद्यार्थियों को भाषा ज्ञान प्रदान करता है, उससे है। दूसरी बात भाषा प्रयोगशाला की है, जिसमें आधुनिक उपकरणों, सॉफ्टवेयर एवं कंप्यूटर के माध्यम से भाषा ज्ञान प्रदान किया जाता है, जिसकी बात की जा रही है। दोनों में तुलनात्मक रूप से विद्यार्थी को किसमें ज़्यादा अवसर प्राप्त हो रहा है, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए और भाषा प्रयोगशाला की आवश्यकता आई। कहा गया कि पारंपरिक कक्षा कक्ष वातावरण में अभ्यास के लिए प्राप्त होने वाले अवसरों की तुलना में अधिक अवसर प्रदान करने के लिए। अर्थात एक बात तो स्पष्ट है कि पारंपरिक कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों के पास पर्याप्त अवसर नहीं होते हैं। एक कक्षा कक्ष में अमूमन 30 से 40 विद्यार्थी होते हैं और 40-45 मिनट की कक्षा हो तो 45 मिनट की कक्षा में अगर 40 विद्यार्थी हैं तो एक विद्यार्थी को अभ्यास करने के लिए 5 मिनट का अवसर भी नहीं मिल पाता है, जो भाषा सीखने के लिए पर्याप्त नहीं है। भाषा प्रयोगशाला में प्रत्येक विद्यार्थी पूरी कक्षा तक एक साथ सारे विद्यार्थी एक साथ अभ्यास कर सकते हैं, ऐसी व्यवस्था होती है। हर विद्यार्थी के पास अपनी आवाज़ को सुनने, अपने आवाज़ को रिकॉर्ड करने के साधन उपलब्ध होते हैं और जो शिक्षक होता है, जो परामर्शदाता होता है, वो उन सारे विद्यार्थियों को एक साथ सुन सकता है और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें सलाह भी दे सकता है। तो इस प्रकार से भाषा प्रयोगशाला में विद्यार्थियों के पास पर्याप्त अवसर होता है जिससे कि वो अभ्यास कर सके और अपने भाषा ज्ञान को सुधार सके। इसीलिए भाषा प्रयोगशाला की आवश्यकता पड़ी। अब बात करते हैं भाषा प्रयोगशाला के विविध घटक की कि इसके कौन-कौन से घटक हैं या तत्व हैं। तो मुख्यतः भाषा प्रयोगशाला में तीन तत्व या घटक पाए जाते हैं। पहला घटक होता है श्रवण कोष्ठ। श्रवण कोष्ठ को अगर सरल शब्दों में समझा जाए तो ये एक ऐसा कोष्ठ होता है, एक ऐसा कक्ष होता है या उसको एक ऐसा सेल कहले होता है जिसमें एक विद्यार्थी बैठकर अपना काम कर सकता है। सामान्यतः एक भाषा प्रयोगशाला में 16 से 20 श्रवण कोष्ठ होते हैं, लेकिन ये संख्या निश्चित नहीं है। सामान्यतः ऐसा होता है, संख्या कम भी हो सकती है और संख्या अधिक भी हो सकती है। ये निर्भर करता है कक्षा कक्ष के या प्रयोगशाला के आकार पर कि प्रयोगशाला का आकार कितना बड़ा है, कितने कोष्ठ हम उसमें बना सकते हैं। प्रत्येक कोष्ठ में एक मेज तथा एक कुर्सी होती है जिस पर बैठकर विद्यार्थी अपना कार्य कर सकता है। इसके अलावा इस कोष्ठ में टेप रिकॉर्डर, दूरभाष जिसका प्रयोग परामर्शदाता से बातचीत करने के लिए किया जाता है, स्विच जो टेप रिकॉर्डिंग को और टेप के डिस्ट्रीब्यूशन को संचालित करने के लिए होते हैं, श्रवणेंद्रिय दूरभाष यानी ईयरफोन जिसको सामान्य शब्दों में ईयरफोन कहा जाता है, ये सारी चीजें उपलब्ध रहती है जिसका प्रयोग विद्यार्थी अपने कार्य के संपादन में करता है। दूसरा घटक होता है परामर्शदाता का कोष्ठ। परामर्शदाता से यहाँ आशय उस व्यक्ति से है जो विद्यार्थियों को भाषा अधिगम पर सुझाव देता है। ये शिक्षक भी हो सकते हैं और ये भाषा के विशेषज्ञ भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जिसको भाषा से संबंधित जानकारी है। यह एक ऐसा कक्ष होता है जिसमें बैठकर परामर्शदाता विद्यार्थी से संपर्क करता है। इस कोष्ठ में कई टेप तथा मास्टर टेप रहते हैं। इसके अलावा monitoring switch, distribution switch, group call switch, off call switch होते हैं। नियंत्रण कक्ष, इस कक्ष में सभी प्रकार के टेप रिकॉर्डर तथा उपकरण विद्यमान रहते हैं ताकि पूरी प्रक्रिया पर आसानी से नियंत्रण स्थापित किया जा सके। भाषा प्रयोगशाला की प्रक्रिया पर अगर बात की जाए तो श्रवण कोष्ठ में उपलब्ध सभी उपकरणों से विद्यार्थी का नियंत्रण कक्ष के माध्यम से संपर्क स्थापित रहता है। विद्यार्थी अपनी आवश्यकता के अनुसार सावधानी पूर्वक टेप का चुनाव करते हैं, अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करने एवं सुनने का पूरा प्रबंध वहाँ रहता है। प्रत्येक कोष्ठ की चार फुट ऊँची दीवार होती है ताकि विद्यार्थी बिना किसी रुकावट के अपना कार्य कर सके और परामर्श प्राप्त कर सके। परामर्शदाता अपने कोष्ठ में बैठकर विद्यार्थियों को परामर्श देता है, मॉनिटरिंग स्विच के माध्यम से छात्रों की आवाज़ को सुनता है और आवश्यकता महसूस होने पर उसमें सुधार करता है। डिस्ट्रीब्यूशन स्विच के माध्यम से वह छात्रों के लिए रिकॉर्ड किए गए प्रोग्राम को नियंत्रित करता है। ग्रुप कॉल स्विच की सहायता से वह विशेष रूप से कार्य करने वाले विद्यार्थियों के लिए घोषणाएँ करता है। इंटरकॉम स्विच आवश्यकता पड़ने पर विद्यार्थियों से दो तरफा संप्रेषण स्थापित करता है और जब सभी विद्यार्थियों के लिए घोषणाएँ करनी होती है तो परामर्शदाता ऑफ कॉल स्विच का प्रयोग करता है। नियंत्रण कक्ष विद्यार्थियों, परामर्शदाता तथा सभी उपकरणों के मध्य नियंत्रित संपर्क स्थापित करने के लिए होता है। विद्यार्थी अपने टेप को सुनता है, मौखिक अनुक्रिया करता है और उसकी अनुक्रिया श्रवण कोष्ठ में रखे गए उपकरण के द्वारा रिकॉर्ड कर ली जाती है। विद्यार्थी अपने टेप का कई बार उपयोग कर सकता है। इस प्रकार वह स्वयं भी जान सकता है कि उसकी अनुक्रिया उपयुक्त है कि नहीं। परामर्शदाता मास्टर टेप का प्रयोग करता है। प्रत्येक श्रवण कोष्ठ में विद्यमान टेप में आवाजों को रिकॉर्ड कर लिया जाता है। भाषा प्रयोगशाला के महत्व पर अगर बात की जाए तो निम्नलिखित बिंदुओं के माध्यम से उसके महत्व को समझा जा सकता है। बार बार शुद्ध विषय वस्तु को सुनने से शुद्ध उच्चारण अधिगम में सहायता मिलती है। विद्यार्थी को अभिप्रेरणा प्राप्त होती है। विद्यार्थी स्वगति से सीखता है। शब्दों के शुद्ध उच्चारण में सहायता मिलती है। चूँकि एक विद्यार्थी का उच्चारण किसी दूसरे विद्यार्थी को सुनाई नहीं देता है, इसलिए वह बिना संकोच के सरलता से कार्य कर सकता है। विद्यार्थी पाठ को बार बार दोहरा सकता है। विद्यार्थी में क्रियाशीलता बढ़ती है। भाषा।